हेलो एवरीवन, मैं विश्वजीत सिंह। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं। ये नोटिफिकेशन दोस्तों आपका 30 जून को रिलीज़ हुआ था, ठीक है। इसके अंदर में तीन बिंदुओं के बारे में बात करेंगे जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भी IGNOU में अभी 2020-21 सेशन के एडमिशन के स्टूडेंट्स हैं। दोस्तों आप चाहे फर्स्ट ईयर में हो, चाहे सेकेंड ईयर में हो, चाहे चाहे कोई सा भी कोर्स कर रहे हो, यूजी से हो चाहे पीजी से हो, अगर आपका सेशन ईयर 2020 और 2021 है, 20-21 है, तो आपके लिए नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसके अंदर में हम बात करते हैं जो पहला बिंदु कहा गया इसके अंदर में, जैसे कि जुलाई में जो जुलाई वाले सेशन वाले स्टूडेंट होंगे 2020 के, ठीक है, जिन्होंने 2020 में एडमिशन लिया होगा, चाहे फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, किसी भी ईयर में, ठीक है, तो उनका Exam 2021 में होना था, ठीक है, तो उसका Exam अभी तक हुआ नहीं है। तो उसके लिए क्या करना होता है, हमें एक फॉर्म भरना होता है जिसे हम एग्जामिनेशन फॉर्म बोलते हैं, एंड टर्म एग्जामिनेशन फॉर्म, ठीक है। तो उसकी चार्जेस तो दो सौ रुपये। इसका लास्ट डेट था पहले तीस जून, ठीक है, जिसको अब बढ़ाकर आपको नौ जुलाई कर दिया गया। तो मतलब आपके पास अभी भी पाँच छः दिन का टाइम और बचा हुआ है, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है तो भर लें, जिससे आप अपना जुलाई में Exam दे पाएँ। कैसे Exam होगा, क्या होगा, क्या होगा, ये अभी तक उसका कोई आइडिया नहीं है। बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि ओपन बुक एग्जामिनेशन से, ठीक है, जिस तरह Delhi University में Exam हुआ था उस तरह से Exam हो, ठीक है। बहुत सारे बच्चे सेम वहाँ पे स्टूडेंट्स के चाहते हैं कि Exam ना लिया जाए और प्रमोट कर दिया जाए बच्चों को बिना Exam के ही, जिस तरह पिछले साल किया गया था। तो अब इसके ऊपर कोई अपडेट नहीं है, जैसे आएगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया कि जिन बच्चों ने अभी तक एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरा है, जिसका लास्ट डेट तीस जून था, उसको बढ़ाकर नौ जुलाई कर दिया गया। तो फटाफट जाएँ और अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भरें, जिससे आप अपना Exam दे पाएँ, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो इसके अंदर में अपडेट है दोस्तों, आपके असाइनमेंट के लेकर है, ठीक है, क्योंकि असाइनमेंट के नंबर जुड़ते हैं पर सब्जेक्ट के में। असाइनमेंट जो भी आपके मतलब सब्जेक्ट होंगे, चार पांच सब्जेक्ट जो भी कर रहे हो आप, एमए कर रहे हो, चाहे प्रोग्राम कर रहे हो, चाहे ऑनर्स कर रहे हो, तो हर सब्जेक्ट के कुछ ना कुछ असाइनमेंट बनते हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल होते हैं। तो प्रैक्टिकल और असाइनमेंट के नंबर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं IGNOU के अंदर में, और बूस्टअप करते हैं आपके परसेंटेज को, जो फाइनल परसेंटेज मिलती है, फाइनल मार्क्स मिलते हैं, उसको बहुत ज़्यादा बूस्टअप करता है आपका असाइनमेंट प्रोजेक्ट, ठीक है। तो जिन बच्चों ने अभी तक अपना असाइनमेंट नहीं जमा किया है, नहीं बनाया है, तो आपके पास अब ऑप्शन है, ऑनलाइन भी जमा कर सकते हो, फिजिकल मोड से भी जाके जमा कर सकते हो। तो ऑनलाइन भी आपको उसकी IGNOU की साइट पर जाना, ऑफिशियल साइट पे, वहाँ पे जाकर डायरेक्टली सबमिट कर दो अपना आईडी कार्ड वार्ड लगाकर, ठीक है। और असाइनमेंट बनाना कैसे, अभी ये भी बहुत सारे बच्चों को डाउट होगा, तो बहुत ईजी प्रोसेस है। आप सबसे पहले अपना असाइनमेंट डाउनलोड करो IGNOU की साइट पे जाकर। डाउनलोड करने के बाद आप अपना जो असाइनमेंट है उसके अंदर में लिखा हुआ इंस्ट्रक्शन कि कैसे कैसे बनाना है वो बनाओ। बनाने के बाद जब आप उसे बनाकर तैयार कर लेते हो तो सबसे एक फ्रंट पेज, सबसे पहले एक फ्रंट पेज बनाओ, ज़्यादा कुछ करना नहीं है उसमें, नाम, अपना रोल नंबर, सारा डिटेल जो भी आपके आईडी कार्ड में डिटेल है वो फिल करो, सब्जेक्ट के डिटेल फिल करो, फ़ोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर वो डालो। डालने के बाद पहला पेज वो हो गया, दूसरा पेज आपका आईडी कार्ड हो गया, तीसरा पेज आपका क्वेश्चन पेपर हो गया, फिर आपका असाइनमेंट हो गया। इस तरह से पूरा कंबाइन करो और एक असाइनमेंट तैयार, और उसको ऑनलाइन पीडीएफ के फॉर्म में आपको सबमिट करना है। ईजी प्रोसेस है, ईजिली कर सकते हो।
जिसका लास्ट डेट पहले था सबमिट करने का 30 जून, अब उसको बढ़ाकर 15 जुलाई कर दिया गया है। तो अगर अभी तक आपने अपना असाइनमेंट नहीं बनाया है तो फटाफट दोस्तों बनाएं और जाके सबमिट करें, जिससे आपका एंड टर्म Exam हो और होने के बाद जब Result आए तो उसमें आपका नंबर जुड़े उसका, ठीक है। एक तीसरा बिंदु यहाँ पे आता है कि online physical submission of project report, ठीक है। जिन बच्चों का अभी तक जिन्होंने जिसका प्रोजेक्ट बनता है, जैसे मान लो कई सारे सब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर में प्रोजेक्ट बनाया जाता है, ठीक है, फील्ड वर्क होता है, जर्नलिज्म जैसे जो सब्जेक्ट है जर्नल फील्ड वर्क होता है, ठीक है, और एंड टर्म एग्जामिनेशन जो है वो जुलाई के अंदर में होगा, तो वो अभी तक जिन्होंने नहीं किया है, जिनका फील्ड वर्क है, प्रोजेक्ट है, रिपोर्ट है, ठीक है, इंटर्नशिप जैसे जो उनके सब्जेक्ट में कोर्सेज हैं, तो अगर अभी तक नहीं किया है तो आपके पास टाइम है 15 जुलाई तक का। 15 जुलाई तक के लिए डेट को एक्सटेंड कर दी गई है, तो उसके लिए भी आप जाके फटाफट अपना तैयारी कीजिए और करिए, जिससे आप आपका नंबर अच्छे आए और आपकी आपकी तैयारी आपकी फ्यूचर की अच्छी हो पाए। यहाँ पे जो सबसे मेन जो अपडेट है आज के समय में, ज़्यादातर बच्चे चाहते हैं कि Exam को कैंसिल कर दिया जाए या फिर ओपन बुक एग्जामिनेशन से Exam लिया जाए। Exam को कैंसिल करने का मतलब क्या, बच्चों को प्रमोट कर दिया जाए, जिस तरह से पिछली बार कोरोना के कारण से प्रमोट किया गया था बच्चों को, ठीक है। पर आपकी राय क्या है, आप क्या चाहते हो, कमेंट करके बताएं, ठीक है, जिससे क्या एक कंक्लूजन निकलता है ये समझ में आएगा कि हाँ क्या ज़्यादातर बच्चे क्या चाहते हैं IGNOU के, ठीक है। Friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.